दोस्तों, इस video में हम बात करने वाले हैं CSC सेंटर के रजिस्ट्रेशन में जब आप अपना अकाउंट नंबर डालते हो तो वहाँ पर आपको अकाउंट नंबर के प्रूफ के रूप में एक डॉक्यूमेंट को अपलोड करना पड़ता है, जहाँ पर आपको Cancel Cheque Upload करना पड़ता है। अब एक कमेंट आया है डब्लू कुमार जी का, इन्होंने लिखा है कि Cancel Cheque की जगह दूसरा डॉक्यूमेंट नहीं लगेगा क्या? तो देखिए दोस्तों, आपको मैं यहाँ पर ये बोलना चाहूँगा कि वहाँ पर आपको Cancel Cheque ही लगाना पड़ेगा। अगर आपके पास Cancel Cheque नहीं है तो आप एक काम कर सकते हैं, आप अपने बैंक में जाकर Cancel Cheque के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि Cancel Cheque के बिना आपका काम नहीं होगा। ठीक है, तो इसीलिए आप कोई दूसरा डॉक्यूमेंट वहाँ पर अपलोड ना करें, अपना Cancel Cheque बनवाएं, थोड़ा वेट कर लो, आज नहीं दो दिन बाद रजिस्ट्रेशन कर लेना, पर आपको Cancel Cheque ही वहाँ पर अपलोड करना है। ठीक है, तो I hope आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा अगर आपका और कोई डाउट है तो प्लीज़ आप कमेंट करें या फिर मुझे Instagram पर मैसेज भी कर सकते हैं। Thank you very much.